तो प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे assessment worksheet नंबर 16 यानी कि 16 के बारे में। सब्जेक्ट आपका मैथ Class 9, जो कि आपको 9 मार्च को प्रोवाइड किया जाएगा। 20 नंबर के आपका टेस्ट है। इससे पहले अगर आपने साइंस, ठीक है, और एसएसटी नहीं किया तो इस वीडियो के कमेंट में मैंने लिंक पेस्ट की है, ओपन करोगे आ जाएगी, देख सकते हो, ठीक है ना। और दूसरी बात, दिन भर स्कूल में पढ़ाना होता है, रात में आ-, मैं आपके लिए, और दिन में भी जब लंच होता है तो आपकी वीडियो अपलोड करता हूँ, तो कम से कम लाइक कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ, अपने लिए नहीं, ठीक है ना। तो देखो ध्यान से, टोटल 20 नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन 1 2 3 4 5 6 7, 7 क्वेश्चन है। तो देखो वन बाई वन करके लाइव एक्सप्लेन अच्छे समझ में आएगा। अगर टर्म 2 में आएगा तो कोई क्वेश्चन गलत मत करना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वर्कशीट, ठीक है ना। पेपर में फिक्स है इस वर्कशीट में से 10 नंबर, ध्यान रखना फाइनल में, ठीक है। तो देखो वन बाई वन करके इनके आंसर, तो स्टार्ट करते हैं वन बाई वन करके लाइव। तो बच्चों सबसे पहले क्वेश्चन में 45 डिग्री का एंगल बनाना। देखो सबसे पहले एक रेखा खींच लो, ठीक है ना। रेखा की कोई माप नहीं है तो अपने अकॉर्डिंग एक रेखा खींचो, ठीक है। इसका नाम रख दिया ए बी, ठीक। अब ए को केंद्र मान लो, ए को केंद्र मानो, ध्यान से देखो, ए को केंद्र मानना है, अपने आप कोई सी भी दूरी ले लो, ठीक है। एक चाप लगा दो, ठीक है, क्लियर है। अब दूरी वही रहेगी जहाँ पर काटा, यहाँ पर नोक रखो, एक चाप और लगाओ। ये चाप जहाँ पर काटा नोक उस पर रखो, एक चाप आगे बढ़ाओ। इन्हीं दोनों चापों का अर्धक करो, दूरी थोड़ी कम कर लो, हल्का सा इससे एक चाप ऊपर, और फिर एक बार केंद्र इसको मानो, नोक इस पर रख लो, इस वाले चाप पर एक चाप फिर से लगाओ। ये तो एक दूसरे को काटेगा, ठीक। जहाँ पर काटेगा उसको ऐसे मिला दो, ऐसे मिलाओ उसको, ठीक है, ऐसे मिला दिया, ठीक। ये मान लिया हमारा डी है, ठीक है। अब क्या करना है, फिर से प्रकार उठाओ, देखो इसकी और इसकी, ये दोनों ध्यान <clears throat> ये दोनों ध्यान में रखना, ठीक है ना। इन दोनों को समझ में आ रहा है, थोड़ी दूरी कम कर लेना, हल्का सा कम कर लिया अपने अकॉर्डिंग, एक चाप लगा दो ऐसे, ठीक है। दूरी वही रहेगी ये, ना कम ना ज़्यादा। नोक इस पर रखो, इसको केंद्र मानो, एक चाप ऐसे लगाओ, जहाँ पर एक दूसरे को काट रहा है, ठीक है, उसको किससे मिला दो, ए से, ठीक है। देखो ध्यान से, ये इसको ए से मिलाना है, ठीक है। ये क्लियर है? ठीक है, ज़्यादा आगे नहीं जाना चाहिए, ध्यान रखना। ये मान लो सही है, ये कितने का बनेगा? पैंतालीस का। ठीक, समझ में आया? नाप लेना, नाप कर देख लेना डी से। ठीक है, टोटल टोटल पैंतालीस निकलेगा। ये दस, बीस, तीस, चालीस चालीस, पाँच, पैंतालीस। ठीक, answer one. Question number two देखो। ठीक है, तो नब्बे डिग्री बनाना है, ठीक ना, प्रकार की सहायता से। ठीक है, तो देखो ध्यान से, फिर से इसमें भी सेम, एक रेखा खींचो, एक रेखा खींचो। ठीक है, ध्यान से बनाओ ना, समझ में बताना ज़रूर। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर करना, ठीक है ना। नाम रखा ए बी, कोई सा भी नाम रख दो अपने अकॉर्डिंग, कोई ज़रूरी नहीं है, जो मैंने रखा वही रखो ए बी सी डी में से, ठीक है ना। फिर से सेम क्या करना है आपको, ए को केंद्र मानो, एक चाप लगाओ, ठीक है, ए को केंद्र मान लिया, एक चाप इस प्रकार लगाएंगे, ठीक है, ठीक। फिर से वही दूरी, जहाँ पर एक चाप लगा पहले या जब ए बी को काटा, इस पर नोक रखो, एक चाप लगाओ, जहाँ काटा उस पर रखो दूसरा चाप, ठीक है। इन दोनों की दूरी थोड़ी सी कम कर लो, ठीक है, एक चाप ऊपर लगाओ, फिर दूस-, दूसरे चाप पर रखो, केंद्र मानो, देख लो ध्यान से, एक चाप ऐसे लगाओ, जहाँ पर काट रहा है एक दूसरे को उसको ए से मिलाना है, किससे, ए से, तो इसको ए से मिलाओ, ठीक है, ये ए से मिलाओगे, ठीक। ये मान लो सी है, <clears throat> यही बी ए सी बन गया नब्बे अंश का, ठीक है, नाप कर देख लेना, ठीक, क्लियर है, आंसर नंबर टू, ठीक। क्वेश्चन थ्री देखो आप, question number three, question number three, छः सेंटीमीटर लंबाई के एक रेखाखंड खींचकर उसका लंब समद्विभाजक करना है। तो अब यहाँ पर नाप की ज़रूरत है, ठीक है, पहले छः सेंटीमीटर की रेखा खींचो, कितने सेंटीमीटर की, छः, देखो ध्यान से, जीरो से स्टार्ट करते हैं, छः तक जाओ, ये छः सेंटीमीटर, ठीक है, नाम रख दो कुछ भी, ए बी, कितने सेंटीमीटर के, छः सेंटीमीटर के, छः सेंटीमीटर बीच में मत लिखना, साइड में लिखना, नहीं तो बीच में तो कटेगा ही है, ठीक है। अब देखो इन दोनों की दूरी ले लो, दोनों की पूरी, ठीक है, पूरी खोलो और पूरी दूरी से देखो हल्का सा कम रखो बस, समझ रहे हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक। एक चाप ऊपर लगा दो, एक चाप नीचे लगा दो। अब केंद्र मान लो, ये बी को मानकर लगाया, वही दूरी रहेगी, ना कम ना ज़्यादा। ए को केंद्र मान लो, एक चाप लगाओ, इसको ऐसे काटेगा, नीचे भी लगा दो, वही घुमा दो, ऐसे काटेगा। जहाँ पर ये काट रहा है, ये और ये, इन दोनों को मिला दो, ठीक है, इन दोनों को मिला दो, ठीक है। इसको मान लो ओ है, ओ पर ये काट रहा है ए बी को, नापो, ठीक है। टोटल छः था, ये आधे पे काटेगा, छः का आधा तीन, और ये तीन पर काट रहा है, समझ में आया, बराबर पर काटेगा। ये आंसर नंबर थ्री हो गया। इसी को बोलते हैं लंब समद्विभाजक, ठीक है, समझ में आया। आगे देखो क्वेश्चन फोर देखो, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए। पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर, तो पहले एक रेखा खींचो पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर की, जीरो से स्टार्ट करो, पाँच और पाँच के आगे गिनती लाइन होती है तो पाँच पॉइंट टू पर चले जाओ, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। अब ये पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर है, मान लिया ए बी, ध्यान रखना समबाहु त्रिभुज है तो समबाहु त्रिभुज की सारी भुजाएं बराबर होती हैं, तो ये पूरी दूरी ले लो, पाँच पाँच पॉइंट टू की पूरी दूरी, ठीक है ना, पूरी दूरी है। बी को केंद्र मानो, एक चाप लगाओ, दूरी वही, ए को केंद्र मानो, एक चाप और लगाओ, ठीक है ना। जहाँ पर काटा उसको सी मान लो, क्या मान लोगे, सी मान लो। फिर सी को ए से मिला दो, फिर सी को बी से मिला दो, किससे, बी से, ठीक है। और ये भी देखो ध्यान से नाप लो, पाँच पॉइंट टू सेंटीमीटर के ये भी निकलेगा, पाँच पॉइंट टू सेंटीमीटर के ये भी, क्योंकि <clears throat> समबाहु त्रिभुज की सारी भुजाएं बराबर होती है। देखो पाँच पॉइंट टू ये भी निकल रहा है, ठीक है, निकल रहा है ना। और ये देखो पाँच पॉइंट टू ये भी निकलेगा, जीरो से ये पाँच पॉइंट टू, समझ में आया, ठीक है। तो ये आंसर फोर हो गया, समझ में आया। अगला क्वेश्चन देखो, तो बच्चों आंसर नंबर फाइव में सबसे पहले क्या करेंगे, देखो ध्यान से, ठीक है। कह रहा है कि एक्स वाई पाँच पॉइंट आठ सेंटीमीटर खींचना है, ठीक है ना, पाँच पॉइंट आठ एक्स वाई, तो एक्स वाई तो एक्स वाई लिखो चाहे वाई एक्स लिखो, बात एक ही है, ठीक है। तो सबसे पहले पाँच पॉइंट आठ खींचेंगे, जीरो से, देखो ध्यान से, जीरो से पाँच पॉइंट आठ, ठीक है, इसको हमने लिख दिया, चाहे एक्स वाई लिखो, चाहे इधर वाई लिख दो, इधर एक्स लिख दो, बात एक ही है। ठीक है, ये कितना हो जाएगा, पाँच पॉइंट आठ सेंटीमीटर। क्लियर है, ये समझ में आया। आगे देखो, आगे क्या करोगे, इसके बाद में कह रहा है कि वाई पर साठ डिग्री बनाना है। देखो तो बनाने के तो प्रकार का इस्तेमाल कर सकते हो, वाई पर बना सकते हो, लेकिन ज़्यादा काट पीट हो जाएगी। पहले नब्बे का बनाओगे, ठीक है, समझ रहे हो, फिर पैंतालीस का पैंतालीस नब्बे का आधा करोगे, ठीक है ना। तो इस प्रकार से, सॉरी साठ तो बना सकते हो, साठ के लिए नब्बे नहीं बनाना, एक चाप लगाओगे साठ बन जाएगा, ठीक है ना। तो या चाप मत लगाओ, उसमें भी दिक्कत होगी, ठीक है ना, ऐसे ही बना लो प्रकार से, ठीक है ना। तो ज़्यादा काट पीट नहीं होगी, समझ में आ जाएगा। पचास साठ ही है, ठीक है, तो ऐसे बना लो साठ का वाई पर, ठीक है। थोड़ी लाइन बड़ी कर लेना क्योंकि चाप लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये यहाँ पर कितने का है, साठ का है, ये मान लिया हमारा एक्स है, ठीक है, एक्स है। एक चीज़ और, अब मान लो प्रकार से बनाना होता तो क्या करते, साठ का कैसे बनाते, एक चाप ये लगाते ऐसे, ये ऐसे लगाते हैं, और जहाँ पर काटता है फिर एक चाप ऐसे लगा के मिला देते, वो साठ का होता है। लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा काट पीट हो जाएगी। अब क्या करना, सात सेंटीमीटर की दूरी ले लो, ठीक है, सात सेंटीमीटर की दूरी। अब दूरी क्यों ले रहे हैं ये भी ध्यान में रखो, क्योंकि इसमें भी कंफ्यूज हो जाओगे ना कि दूरी क्यों ले रहे हैं, क्योंकि इसमें दे रखे हैं Y Z plus X Z बराबर सात सेंटीमीटर। तो सात सेंटीमीटर की दूरी इससे लेंगे, ठीक है ना, स्केल से। तो देखो सात सेंटीमीटर की दूरी है, जीरो से सात प्रकार को खोलो, ठीक है, सात सेंटीमीटर की दूरी हो गई है। अब ये वाई को केंद्र मानकर एक चाप लगा दो सात सेंटीमीटर का, कितने का, सात का, ठीक है ना। जहाँ पर काटा उसको हमने मान लिया एम है, एम को एक्स से मिला दो, एम को एक्स से मिला दो, ठीक है, ध्यान से देखो, एम को एक्स से मिलाएंगे, ठीक है। अब क्या करना है, ये हमारा आंसर थोड़ी है। <clears throat> एम और एक्स का लंबार्धक करना, तो पूरी दूरी से थोड़ा कम कर लो, ठीक है, थोड़ा कम कर लो। तो थोड़ा कम करने के बाद में आधे से अधिक दूरी की त्रिज्या ले लो, एक चाप ऐसे लगा दिया, एक चाप इधर ऐसे लगा दिया, फिर दूरी वही रहेगी। एम को केंद्र मान लो, किसको, एम को, एक चाप ऐसे लगाओगे और इसको लगाओगे तो एक चाप ऐसे काटेगा, ठीक है। जहाँ पर काटेगा इन दोनों को मिलाओ, इसको इसको एक दूसरे से मिलाते हुए रेखा खींचो, ठीक है, अब ये जहाँ पर काट रही है किसको, वाई एक्स को, इसका नाम रख दो जेड। क्या? जेड। जेड को एक्स से मिलाओ, जेड को एक्स से मिलाओ, जेड को एक्स से मिलाओ। ठीक है, यही त्रिभुज एक्स वाई जेड की रचना हमें करनी थी। वैसे इसकी माप एक बार नापो, देखो कितनी है, ये कितना है, ये पाँच पॉइंट एक है और ये एक पॉइंट नौ है। तो वही देखो वाई जेड आया एक पॉइंट नौ और ये आ रहा है पाँच पॉइंट एक। टोटल दोनों को जोड़ोगे तो वही निकलेगा। कितना आएगा? सात है, नौ एक दस जीरो पाँच एक पाँच एक छः एक सात सेंटीमीटर निकलेगा वही। समझ में आया? आंसर फाइव। कहीं पर डाउट होगा तुरंत बताना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है, ध्यान रखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चीज़ और ध्यान में रखना है, जैसे मेरा वन पॉइंट नाइन आया, ये फाइव पॉइंट वन आया, तो ज़रूरी नहीं कि आपका सेम आए। आप जिस हिसाब से चाप की दूरी लोगे आधे से अधिक कम, ये आगे पीछे इन दोनों का नंबर हो सकता है, लेकिन टोटल दोनों लाइनों को जोड़ोगे तो साथ ही निकलेगा। ये दिमाग में रख लेना, नहीं सोचो कि वन पॉइंट नाइन आपका नहीं आ रहा है गलत है, कुछ भी आ सकता है, क्योंकि ये दूरी पर डिपेंड करता है कि आपने कितनी आधे से अधिक दूरी लेकर ये लंबार्धक किया है, ठीक है। लेकिन टोटल दोनों को जोड़ोगे तो साथ ही निकलेगा, यही पहचान है मेन, ठीक है। आंसर सिक्स देखो। अगला, एक त्रिभुज ए बी सी की रचना कीजिए जिसमें बी सी बराबर आठ, एंगल क्यू बराबर पैंतालीस। तो पहली गलती एंगल क्यू नहीं एंगल बी होगा, ठीक है ना, गल, गलत लिखा है। तो देखो ध्यान से, सबसे पहले बी सी खींचो आठ सेंटीमीटर की, ठीक है, आठ सेंटीमीटर की, ठीक है, आठ सेंटीमीटर की बी सी खींचेंगे तो इसमें देखो ये आठ सेंटीमीटर, ठीक है ना, ध्यान से देखो, एक से आठ सेंटीमीटर, ठीक है ना, इसका नाम क्या रख दिया, बी सी, बी सी। क्यों लिखा गलत है बच्चों, बी पर पैंतालीस का बनाना है एंगल, कितने का, पैंतालीस का, ठीक है। तो देखो एक चीज़ आपको ध्यान में ये भी रखना है कि प्रकार से अगर बनाओगे तो काफ़ी काट पीट हो जाएगी, पहले नब्बे का बनाओगे, आधा करोगे पैंतालीस का आएगा, सीधा डी से बनाओ, ठीक है ना। तो डी से पैंतालीस बना लेते हैं, ठीक है, ये पैंतालीस का हो जाएगा। ठीक है, इसको थोड़ा बढ़ा दो। ठीक है, थोड़ी बड़ी रेखा खींचो क्योंकि काम है इसका। ठीक है, अभी इसका नाम नहीं रख रहे हैं क्योंकि पता नहीं अभी कहाँ पर ये काटेगा। फिर क्वेश्चन में दिया है A B A B minus A C बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर एक चाप लगाओ। ठीक है, देखो पहले दूरी ले लो तीन दशमलव पाँच, ये है तीन दशमलव पाँच। बी को केंद्र मानो और मान कर एक चाप ऐसे लगा दो। जहाँ पर काटेगा, मान लो ये हमारा ओ है, ये क्या है, ओ। ओ को सी से मिलाओ, कुछ भी नाम लिख दो, ए बी सी डी ज़रूरी नहीं है कुछ भी, ठीक है ना, ओ ही रखो, आपकी मर्जी है। ओ को सी से मिला दिया। ओ सी का लंबार्धक करेंगे, ओ सी का लंबार्धक आधे से ज़्यादा दूरी की त्रिज्या होनी चाहिए। तो एक चाप ये लगा, एक चाप, एक चाप ये लग रहा है। ठीक है, ध्यान से देखो। ठीक है, दूरी वही है, ओ को केंद्र मान लेंगे, किसको, ओ को। ठीक है, एक ऐसे काट रहा है, किसको ऐसे काट रहा है। अब हम जहाँ पर ये काट रहा है, ध्यान से देखो, इसको सीधा मिलाएंगे, सीधा मिलाएंगे, ध्यान देना, सीधा मिलाते हुए ले जाएंगे इसको। ठीक है, ये देखो, इसको कहाँ पर ये काट रहा है, यहाँ पर। इसको मान लिया ए और जो ये था इसको मान लिया हमने वाई। ठीक है, अब ए को सी से मिला दो, ए को सी से मिलाओ, ए को सी से मिलाओ। ये त्रिभुज ए बी सी की रचना करनी थी हमें, ठीक है ना। ये पैंतालीस का था, यहाँ लिख दो पैंतालीस। ठीक है, नापो A B minus A C, ठीक है, A B minus A C बराबर तीन पॉइंट पाँच होना चाहिए, ठीक है ना। अब देखो ध्यान से, इसमें देखो ध्यान से, इसके आगे अब क्या करोगे, ए बी, ए बी कितना है, ए बी नापो, ए बी, ए बी तेरह है, ए बी है देखो, ए बी पूरा तेरह निकल रहा है, तेरह लिखा, माइनस पे माइनस ए सी, ए सी कितना निकल रहा है, नौ पॉइंट पाँच, ठीक है ना, नाइन पॉइंट फाइव, और इसमें से घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है ना, तो वही निकलेगा, ध्यान रखना, ठीक है बच्चों, समझ में आया।
ठीक है, कोई डाउट? इसीलिए लाइव बता रहा हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, अब ये दूरी आपकी कम ज़्यादा हो सकती है, उस हिसाब से ये तेरह की जगह कुछ और निकलेगा, ये कुछ और निकलेगा, लेकिन अगर ए बी में से ए सी घटाओगे तो तीन पॉइंट पाँच ही आएगा, ये ध्यान में रखना। ठीक है, अगला देखो क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन और लास्ट कह रहा है कि पी क्यू आर की रचना करना, त्रिभुज क्यू आर सात। तो सबसे पहले क्यू आर सात सेंटीमीटर खींचो। ठीक है, देखो ध्यान से, थोड़ा नीचे खींचना क्योंकि इसकी ज़रूरत पड़ेगी इसमें। ठीक है, इसीलिए ध्यान रखना। ठीक है, क्यू आर सात सेंटीमीटर खींच रहे हैं। ठीक है, ये दिमाग में रखना। ठीक, सात सेंटीमीटर क्यू आर ये। ठीक है, क्यू आर इसका नाम है, क्यू आर सात सेंटीमीटर के ऊपर कितना बनाना है, सेवेंटी फाइव। तो डायरेक्ट डी से बनाओ, प्रकार से काफ़ी काट पीट हो जाएगी। ठीक है, सेवेंटी फाइव ये है। ठीक है, लाइन थोड़ी बड़ी खींचना है क्योंकि इसका काम है चाप लगाना पड़ेगा, गलती हो जाएगी, तो इसीलिए लाइन थोड़ी बड़ी खींचना। ठीक है, ये देखो, ये लाइन थोड़ी बड़ी खींचना है। ठीक है, फिर कह रहा है कि क्या कह रहा है इसमें कितना दे रखा है, P R P R plus P Q बराबर तेरह सेंटीमीटर। तो ये तेरह सेंटीमीटर पर हमें चाप लगाना है, तो ऐसे तेरह नाप लो। ठीक है ना, ये तेरह ऐसे दूरी ले लो इसी पर, ये तेरह यहाँ पर हो रहा है। ठीक है, ये एक चाप यहाँ पर लग जाएगा। ठीक है, इसका नाम रख दो, क्या है हमारा, मान लो एम है। ठीक है, ऊपर वाली रेखा हमारी एक्स है, एक्स रख दो। ठीक है, इसको एक्स मान लिया, इसको एम। ये तेरह सेंटीमीटर पे चाप है, ध्यान रखना। ये पूरा कितने सेंटीमीटर पर है, तेरह। ठीक है, चाप लगा दिया क्योंकि लंबा है और नहीं आप ऐसे भी नाप कर भी तेरह सेंटीमीटर ये प्रकार पहुंच नहीं रहा, इतना खुल नहीं रहा, तेरह पर ऐसे काट देना। ठीक है, तो यही कटेगा ये तेरह पर। ठीक है, ठीक है, इसको मिलाओ बच्चों, इसको एम को मिला दो आर से, एम को आर से मिलाओ, एम को आर से, एम आर का समद्विभाजक करना है, एम का और आर का, ठीक है। तो देखो ध्यान से, ये एम का आर का आधे से अधिक दूरी की त्रिज्या ले लो, ठीक है। क्या लोगे, त्रिज्या, एक चाप ऐसे लगा दिया, ठीक, और एक चाप ये लगाया, ठीक है। अब दूरी वही रहेगी, केंद्र मान लो एम को, किसको, एम को, एक चाप ये लगा, इसको ऐसे काट रहा है और इधर लगाओगे तो ये काट रहा है, ठीक है। जहाँ पर काटा उन दोनों को एक दूसरे से मिलाना है, इसको और इसको, ठीक है। अब ये जहाँ पर काट रहा है, किसको, क्यू को और एक्स को, इसका नाम रख दो, यहाँ पर काट रहा है ना, इसका नाम पी होगा, क्या होगा, पी। और पी को आर से मिला दो, किससे, आर से, आर से, ठीक है। त्रिभुज पी क्यू आर की रचना हो गई, ठीक है। नाप लो, पी क्यू साढ़े पाँच और ये साढ़े सात, ठीक है ना। तो ये साढ़े पाँच आ गया, सॉरी पी आर कितना आ रहा है, पी आर है साढ़े सात, तो ये साढ़े सात और ये साढ़े पाँच जोड़ो, पाँच पाँच दस जीरो हासिल एक, सात पाँच बारह, एक तेरह सेंटीमीटर निकलेगा, ठीक है, निकलेगा उतना ही। अब ये भी ध्यान रखना, इस लंबार्धक की दूरी के हिसाब से ये दूरी दोनों कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन दोनों को जोड़ोगे तो तेरह ही निकलेगा, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन था, कंप्लीट हुआ। आई होप आपको अच्छे समझ में आया होगा। फिर भी कहीं पर डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो, क्योंकि तुम लोगों के लिए दिन भर पढ़ाता हूँ और रात में वीडियो शूट करता हूँ तो काफ़ी टाइम लग जाता है। तो एक लाइक तो कर ही सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and take care, bye bye.